Hello friends, study voice channel में आपका हार्दिक स्वागत है। पीसीएस 2020 की प्रारंभिक परीक्षा होने वाली है, इसी को देखते हुए हम अभी तक के उत्तर प्रदेश पीसीएस के जो भी पेपर हुए हैं सी सेट के, उसके अंतर्गत हिंदी के आने वाले प्रश्नों का हल लेकर आया हूँ। तो सी सेट के पेपर को क्वालिफाई करना ज़रूरी है, इसलिए इस पेपर को हल्के में न लें और इसके अंतर्गत आए हुए हिंदी के प्रश्नों को एक बार पुनः देख लें, जिससे कि आपको तैयारी करने में सहूलियत मिलेगी। तो आइए इसके प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है कि गमला तथा आलपिन पुर्तगाली भाषा के शब्द हैं। तो इसको याद रखिएगा कि गमला और आलपिन दोनों पुर्तगाली शब्द हैं। तो इसमें जितने भी विभिन्न भाषाओं के महत्वपूर्ण शब्द हैं उसको तैयार कर लीजिएगा। नेक्स्ट है बच्चा का तत्सम वत्स होगा। नेक्स्ट आभ्यंतर का विलोम क्या होगा? बाह्य होगा। नेक्स्ट है तुम जी जान लगाकर पढ़ रहे हो में क्रिया विशेषण का प्रयोग हो रहा है, क्योंकि पढ़ना है क्रिया पढ़ रहे हो तो इसकी विशेषता बता रहा है जी जान लगाकर, इसलिए क्रिया विशेषण जो कि क्रिया की विशेषता बता रहा है जी जान लगाकर। नेक्स्ट हंसपद, हंसपद का प्रयोग लिखने में अक्षर छूटने का संकेत देने के लिए होता है। जब कोई शब्द छूट जाता है तो हंसपद वहाँ लगा दिया जाता है, इस तरह का होता है। नेक्स्ट है निस्संदेह, निस्संकोच, उज्ज्वल, महत्व में अशुद्ध वर्तनी है महत्व की, तो महत्व इस प्रकार होगा, डबल त होगा इसमें, बाकी ये सब सही है। उज्ज्वल में डबल ज होता है आधा, निस्संकोच आधा सपुरच और इसमें ये होता है, और महत्व में डबल त होता है आधा। नेक्स्ट है पीताम्बर में कर्मधार तथा बहुव्रीहि दोनों समास है। नेक्स्ट खिड़की का पर्यायवाची शब्द है वातायन, बारी, दरीचा, यानी ये सब खिड़की का पर्यायवाची। नेक्स्ट है रामचरित मानस की रचना अवधी भाषा में हुई, तो इसकी रचना किन्हों किसने की थी? तो तुलसीदास ने की थी, वो भी किस भाषा में? अवधी भाषा में। नेक्स्ट है अंक शब्द का अर्थ है गोद, चिन्ह और संख्या, अंग नहीं है। अंग का अर्थ होता है शरीर का हिस्सा या किसी चीज़ का हिस्सा। नेक्स्ट अपनी करनी पार उतरने का अर्थ है अपने कर्म का फल स्वयं भोगना पड़ता है। नेक्स्ट है क कंठय है, क कंठय है, द मूर्धन्य है, म ओष्ठय है, छ तालव्य है। नेक्स्ट है मातृणाम का संधि विच्छेद होगा मातृधन ऋणाम, या हलंत रहेगा ऋणाम में। नेक्स्ट है जो शब्द उच्चारण और वर्तनी की दृष्टि से समान हो परंतु व्युत्पत्ति तथा अर्थ की दृष्टि से भिन्न हो उन्हें क्या कहते हैं? समरूप या समुच्चारित कहते हैं।
नेक्स्ट है, उसे मृत्युदंड की सजा मिली में अशुद्धि क्या है? तो अशुद्धि इस प्रकार है कि दंड और सजा दोनों पर्यायवाची शब्द हैं और इनका प्रयोग एक ही वर्ड में साथ नहीं हो सकता है। तो या तो दंड होगा या तो सजा वर्ड एक ही यूज होगा शब्द। नेक्स्ट है, खड़ी बोली हिंदी भाषा का अन्य नाम कौरवी है, यानी शुद्ध खड़ी बोली जो हिंदी की होती है कौरवी क्षेत्र, जिसको मेरठ आदि जिलों में आसपास बोला जाता है, तो इसका नाम कौरवी है। नेक्स्ट दधीचि, याज्ञवल्क्य, निवृत्ति तथा घनिष्ठ शुद्ध शब्द है। तो यहाँ घनिष्ठ दिया था विकल्पों में, तो इसको मैं घनिष्ठ शुद्ध होता है तो इसको मैं सबको सही शुद्ध करके लाया हूँ। दधीच में धप बड़ी, चप चप छोटी ची, याज्ञवल्क्य में इस प्रकार होगा, निवृत्ति ऐसे होगा। नेक्स्ट नयन का संधि विच्छेद क्या होगा? तो नेधन अन्न, इसमें कौन से संधि है? आयादि संधि है। नेक्स्ट चरण कमल में कर्मधारय समास है। नेक्स्ट चंद्रमा तथा ब्राह्मण के लिए कौन सा शब्द है? द्विज। द्विज का अर्थ चंद्रमा भी होता है, ब्राह्मण भी होता है। नेक्स्ट है मसृण का विलोम वृक्ष होगा। नेक्स्ट अग्नि पुष्प सलाका चौदह में तद्भव शब्द कौन है? तो तद्भव शब्द है चौदह, और चौदह का तत्सम होगा चतुर्दश। और अग्नि जैसे तत्सम है तो इसका तद्भव होता है आग होता है, पुष्प का फूल होता है, सलाका का सलाई होता है। नेक्स्ट श्याम हंसता है, ये अकर्मक क्रिया है क्योंकि इसमें कोई भी कर्म नहीं आया है।
Nine one one four oh nine eight five oh two seven one.
तो श्याम हंसता है अकर्मक क्रिया है क्योंकि इसमें कर्म नहीं आया है जिसका प्रभाव पड़े क्रिया का कर्म पर। नेक्स्ट अंतरिक्ष अंबर पीयूष नभ में व्योम का पर्यायवाची पीयूष नहीं है क्योंकि पीयूष अमृत का पर्यायवाची है। नेक्स्ट है पगड़ी रख घी चख का अर्थ है मान सम्मान से ही जीवन का आनंद है। नेक्स्ट अज्ञ का अर्थ क्या है? तो अज्ञ का अर्थ है जो कुछ न जानता, और अज्ञ शब्द अज्ञ शब्द से ही अज्ञानी शब्द बना है, तो इसको ऐसे याद रख लीजिए, अज्ञानी को कुछ नहीं आता है तो अज्ञ को भी कुछ नहीं आता है। नेक्स्ट जो स्त्री सूर्य भी न देख सके उसे क्या कहते हैं? असूर्यम पश्या। नेक्स्ट है परिधान पिटारा प्रत्यभिज्ञान पिटक में से तद्भव शब्द कौन सा है? तो तद्भव शब्द है पिटारा, और इसका तत्सम होगा पिटक। नेक्स्ट कौन बोली उत्तर प्रदेश की नहीं है? ब्रज, अवधी, भोजपुरी, बघेली।
तो इसमें से बघेली बोली ये है, ये उत्तर प्रदेश की नहीं है, क्योंकि ये मध्य प्रदेश के पूर्वी हिस्से तथा छत्तीसगढ़ में बोली जाती है। अभी जैसे कि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल। नेक्स्ट है, भभूत का तत्सम रूप है विभूति, भभूति, बभूति, भवभूति। तो इसका आंसर है विभूति। तो भभूत का तत्सम होगा विभूति। नेक्स्ट है, देवरिया, मिर्जापुर, इलाहाबाद, बलिया में कौन सा भोजपुरी क्षेत्र नहीं है? तो इलाहाबाद भोजपुरी क्षेत्र नहीं है, क्योंकि यहाँ पर अवधी बोली जाती है। नेक्स्ट है, सदैव में कौन सी संधि है? तो सदैव में वृद्धि संधि है, सदाधन एवं इसका संधि विच्छेद होता है। नेक्स्ट है, कन्नौजी बोली हरदोई जिले में बोली जाती है। तो याद रखिएगा, हरदोई जिले में कौन सी बोली बोली जाती है? कन्नौजी। अब आगे देखते हैं, गूलर का फूल होना। गूलर का फूल होना का अर्थ है दुर्लभ होना। तो याद रखिएगा, गूलर का फूल होना का अर्थ है दुर्लभ होना, जो लगभग दिखाई ही न दे, कभी दिखता नहीं है। और इसी तरह एक और वर्ड है कि ईद का चाँद होना एक और मुहावरा है। तो ईद का चाँद होना का अर्थ है कभी कभी दिखाई देना, और जब गूलर का फूल होना मतलब कभी नहीं दिखाई देना, दुर्लभ होना। नेक्स्ट, अंतर्धान, अनुगृहित, आध्यात्म, अधीन में अशुद्ध शब्द कौन सा है? तो इसमें अशुद्ध शब्द है आध्यात्म, क्योंकि ये होता है अध्यात्म, आ नहीं होगा अ होगा। नेक्स्ट, चौराहा में द्विगु समास है। नेक्स्ट है, अवगुंठन का अर्थ क्या है? तो अवगुंठन का अर्थ है घूंघट। नेक्स्ट, प्रतिपदा का अर्थ क्या है? तो प्रतिपदा का अर्थ है पक्ष की पहली तिथि। नेक्स्ट, अनुरूप का विलोम शब्द है प्रतिरूप। नेक्स्ट, जैसा करोगे वैसा भरोगे, इसमें संबंधवाचक सर्वनाम है। संबंध बता रहा है कि जैसा काम करोगे वैसा ही फल मिलेगा। नेक्स्ट, पुरंदर का पर्यायवाची है अमरपति। तो पुरंदर कहते हैं इंद्र को, अमरपति भी इंद्र को कहते हैं। फड़ी का पर्यायवाची है उरग। फड़ी माने भी सांप होता है, उरग माने भी सर्प होता है। नेक्स्ट, अनिवार्य का विलोम ऐच्छिक होगा। ऐषणा का अर्थ है अभिलाषा, इच्छा, चाहत। नेक्स्ट है छोटा बड़ा, हरा पीला, दो तीन युग्म विशेषण है, लेकिन राम लक्ष्मण विशेषण नहीं है, क्योंकि ये सब विशेषण के रूप में प्रयोग होते हैं, लेकिन राम लक्ष्मण कोई विशेषण नहीं है। नेक्स्ट, तस्कर, ध्यान, बोध, हाथ शब्दों में हाथ तद्भव है, बाकी सब तत्सम है, और हाथ का तत्सम होगा हस्त। नेक्स्ट, प्रतिलोम का, प्रतिकूल का विलोम अनुकूल होगा। नेक्स्ट, रचयिता, अनुगृहीत, आहार रिश्तों में शुद्ध वर्तनी रचयिता है, तो रचयिता ही शुद्ध वर्तनी है।
नेक्स्ट चिरंतर का विलोम नश्वर होगा। नेक्स्ट अपनी डफनी अपना राग का अर्थ है संगठन का अभाव। नेक्स्ट दैवज्ञ का अर्थ है ज्योतिषी। नेक्स्ट अनल पावक व्योम कृषाणु में आग का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो व्योम। व्योम माने होता है आकाश, बाकी अनल माने आग होता है, पावक माने भी आग होता है, कृषाणु माने भी आग होती है। नेक्स्ट यर लव अंतस्थ व्यंजन है। नेक्स्ट पतन का विलोम होगा उत्थान। नेक्स्ट श्याम सोता है अकर्मक क्रिया है, क्योंकि इसमें कोई कर्म नहीं आया है। नेक्स्ट पिता उसे पढ़ाते हैं, राम नहीं पढ़ता, वे अध्यापक से पढ़वाते हैं, अध्यापक परिश्रम कराते हैं। वाक्यों में प्रेरणार्थक क्रिया किसमें नहीं है? तो राम नहीं पढ़ता, इसमें कोई प्रेरणार्थक क्रिया नहीं है, इसमें कोई प्रेरणा नहीं दी जा रही है। नेक्स्ट सप्तर्षि में कौन सा समास है? तो द्विगु समास है, क्योंकि द्विगु समास में संख्यावाचक शब्द होता है। नेक्स्ट अस्थावर का विलोम जंगम होगा। नेक्स्ट देवेंद्र में गुण संग्रह, देवधन इंद्र होता है, इसका संधि विच्छेद। नेक्स्ट है कलेजे पर सांप लोटना का अर्थ है ईर्ष्या से जल उठना। यथारूप में अव्ययीभाव समास होता है, जिसका प्रथम पद समास हो उसे अव्ययीभाव समास कहते हैं। नेक्स्ट है कुमुदनी, शुद्ध वर्ण है, दोनों पर छोटा मात्रा रहेगा, द पर छोटी मात्रा, न पर छोटी मात्रा। नेक्स्ट है अन्वय का संधि विच्छेद होगा अनुधन अय। नेक्स्ट मैं सारी रात जागता रहा, शुद्ध वाक्य है। यह आया था कि मैं सारी रात भर जागता रहा, तो गलत है, भर नहीं होगा, सारी लग गया तो फिर भर की जरूरत नहीं है, तो इसलिए शुद्ध वाक्य मैं सारी रात जागता रहा। नेक्स्ट है निश्चल का अर्थ होता है जो अपने स्थान से हिल न सके। नेक्स्ट वह दंड देने के योग्य है, व्याकरण की दृष्टि से अशुद्ध है, इसका शुद्ध रूप होगा वह दंड का पात्र है। यहाँ योग्यता उसके अंदर नहीं है, योग्य का मतलब होता है अच्छे क्वालिटी, तो दंड का पात्र है। नेक्स्ट है बहराइच सुल्तानपुर रायबरेली की बोली अवधी है, तो याद रखिएगा अवधी बोली बहराइच में भी है, सुल्तानपुर रायबरेली। नेक्स्ट करपट का तद्भव कपड़ा है, और करपट शब्द तत्सम है। नेक्स्ट बालिका निबंध लिख रही है सकर्मक क्रिया हो कि, क्योंकि सकर्मक क्रिया का अर्थ होता है कि वो क्रिया जिसका प्रभाव कर्म पर पड़ता है, तो ये लिखने की क्रिया हो रही है तो इसका प्रभाव निबंध पर पड़ रहा है, कागज पर पड़ रहा है। नेक्स्ट मृगेंद्र का पर्यायवाची होता है शार्दुल, मृगेंद्र और शार्दुल दोनों का अर्थ होता है शेर। नेक्स्ट रजनी विभावरी निशी रात का पर्यायवाची है, जबकि समीर पवन का पर्यायवाची, तो याद रखिएगा निशी भी रात का है, विभावरी रजनी।
आगे देखते हैं, कृपया पत्रोत्तर शीघ्र दें, शुद्ध वाक्य है। नेक्स्ट, किरण का पर्यायवाची मरीच तथा रश्मि, दोनों का अर्थ होता है किरण। अलमारी एक पुर्तगाली शब्द है। ग्रस्त का विलोम मुक्त होगा। हाथ अंधेरा पत्ता तद्भव शब्द है, जबकि तस्कर तत्सम शब्द है। तो ये सब तद्भव है, तो हाथ का तत्सम होगा हस्त, अंधेरा का अंधकार होगा, पत्ता का पत्र होगा तत्सम। नेक्स्ट सिर से पानी गुजर जाना का अर्थ है सहनशीलता की सीमा टूट जाना। नेक्स्ट राजकुमार, यज्ञवेदी, ग्रामवासी, तत्पुरुष, तीनों में तत्पुरुष समास है। नेक्स्ट देखते हैं, द्विज का अर्थ है ब्राह्मण, पक्षी, दांत, तीनों होता है द्विज का अर्थ। नेक्स्ट राम लक्ष्मण से पत्र लिखवाता है, कैसी क्रिया है? प्रेरणार्थक, प्रेरणा दे रहा लिखने की। नेक्स्ट है मुख का विलोम वाचाल होता है। आयव, ब्रजभाषा का शब्द याद रखिएगा, आयव वर्ण। यरलव अंतस्थ व्यंजन है। तटनी, तरंगिणी, निम्ना, ये नदी का पर्यायवाची है, सरिता यानी नदी का पर्यायवाची है तीनों। नेक्स्ट रचना की दृष्टि से क्रिया के दो भेद हैं, सकर्मक और अकर्मक। नेक्स्ट आंखों में गड़ना माने मन में खटकना। नेक्स्ट अंत्याक्षरी शुद्ध शब्द है, तो याद करिएगा, ऐसे लिखा जाता है अंत्याक्षरी। नेक्स्ट वाकजाल, वाकजाल का संधि विच्छेद होगा वाक धन जाल, क में हलंत रहेगा। नेक्स्ट कवि का स्त्रीलिंग होगा कवयित्री, कवयित्री नहीं होगा कवयित्री होगा। नेक्स्ट खर का अर्थ होता है एक गधा भी होता है, तिनका भी होता है, एक राक्षस था खरदूषण नाम के दो राक्षस थे, उसमें खर एक था, रामायण में आया है जो। नेक्स्ट है स्वयंभू का अर्थ होता है स्वतः उत्पन्न जो हो। नेक्स्ट सदैव में वृद्धि संधि है, सदाध एवं इसका संधि विच्छेद होता है। नेक्स्ट स स सह उष्मज व्यंजन है। नेक्स्ट कृदंत प्रत्यय क्रिया के साथ जोड़ने से बनता है, क्रिया या धातु के साथ जोड़ने से कृदंत प्रत्यय बनता है। और दूसरा प्रत्यय होता है तद्धित। नेक्स्ट तल्लीन का संधि विच्छेद होगा तत्धनलीन। नेक्स्ट कमल का पर्यायवाची है राजीव, कुवलय, अंबुज। नेक्स्ट विलोम शब्द युग्म सही कौन से हैं? तो मुख का विलोम वाचाल होगा, पुरस्कार का तिरस्कार होगा, भूत का भविष्य होगा, प्रवेश का निकास होगा। ये मैं सही करके लाया हूँ। और आगे देखते हैं कि अकर्मक क्रिया वाक्य है, शिशु सो, सो रहा है क्योंकि इसमें कोई कर्म नहीं है। नेक्स्ट वे अविकारी शब्द जो दो शब्दों, वाक्यों अथवा दो खंडों को जोड़ते हैं क्या कहलाते हैं? समुच्चय बोधक।
नेक्स्ट, जानने की इच्छा रखने वाले को जिज्ञासु कहते हैं। ये भी जान लीजिए कि जानने की इच्छा कोई जिज्ञासा कहते हैं और जानने की इच्छा रखने वाले को जिज्ञासु। तो जिज्ञासु जानने की इच्छा रखने वाला और जानने की इच्छा जिज्ञासा होगा। नेक्स्ट, हिंदी के जिन वर्णों का उच्चारण करते समय केवल श्वास का प्रयोग होता है, अघोष कहते हैं। पहला और दूसरा वर्ण हर वर्ग का पहला और दूसरा वर्ण अघोष होता है और तीसरा, चौथा, पांचवा सघोष होता है। सघोष में स्वर तंत्रियों में कंपन होता है लेकिन अघोष में नहीं होता है। तो दोस्तों ये 2012 से लेकर 2019 तक के पीसीएस उत्तर प्रदेश की सीसैट सेकंड पेपर के अंतर्गत आने वाले हिंदी के प्रश्नों का हल था। तो इसको आप भी अच्छे से देख लीजिएगा और इसी के अनुसार अपनी तैयारी करिएगा। वीडियो देखने के बाद यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और चैनल अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।